Dysphagia मतलब डिफिकल्टी इन सोलोइंग, मतलब निगलने में डिफिकल्टी। ओडाइनोफेजिया ये क्या होता है? पेनफुल सोलोइंग, निगलते समय पेन होना, तो ये ओडाइनोफेजिया है। Dysphagia की जो इटियोलॉजी है उसके कोज दो तरह से हो सकते हैं, या तो प्री इसोफेजियल या फिर इसोफेजियल। प्री इसोफेजियल का मतलब होता है प्री इसोफेजियल में डिस्टर्बेंस हो गया है, ओरल और जो फेरेंजियल फेज होती है डिग्लूडेशन की उसमें डिफिकल्टी आती है, डिस्टर्बेंस होता है। इसोफेजियल मतलब जो डिग्लूडेशन की जो इसोफेजियल फेज है उसमें डिस्टर्बेंस हो गया है। तो हम देखते हैं प्री इसोफेजियल कॉज, उसमें हम बोल ही दिया है और, ओरल फेज और कौन सी phase, pharyngeal phase of deglutition में डिस्टर्बेंस हो गया है। तो ओरल फेज में अपन करते थे क्या डिग्लूडेशन में, हम क्या करते थे, नॉर्मली फूड को मेस्टिकेट किया जाता है, लुब्रिकेट किया जाता है, सलाइवा से मिक्स किया जाता है, बोलस में कन्वर्ट कर दिया जाता है और उसे पुश कर दिया जाता है फेरिंग्स में। अब इन्हीं में ही प्रॉब्लम हो गई, जैसे डिस्टर्बेंस, डिस्टर्बेंस इन मेस्टिकेशन, या तो अपना ट्रिस्मस हो गया है, ओपन माउथ ही नहीं हो रहा है, स्पाज्म हो गया है मसल का, फ्रैक्चर हो गया है मैंडिबल का, ट्यूमर है, या फिर मैंडिबुलर जॉइंट का जो टेम्पेरोमैंडिबुलर जॉइंट है उसमें डिसऑर्डर है, तो dysphagia मिलेगा। डिस्टर्बेंस इन लुब्रिकेशन जैसे जीरोस्टोमिया मिलेगा जिसमें बनी नहीं रहे saliva. Disturbance in motility of tongue, tongue की मोटिलिटी डिस्टर्ब है जैसे पैरालिसिस हो गई टंग में, या फिर डिफेक्ट है पैलेट में जैसे क्लाफ्ट पैलेट है, लुडविग एंजाइना में है जिसमें टंग मूव नहीं करेगी। या आगे है फेरेंजियल फेज। फेरेंजियल फेज में क्या होगा, फेरेंजियल फेज में जो अपना जो बोलस था उसे पुश किया जाता है फेरिंग से इसोफेगस में, तो उसमें क्या डिस्टर्बेंस हो सकता है, तो dysphagia हो रहा है। पहला ऑब्स्ट्रक्शन हो गया है जैसे ट्यूमर का, ट्यूमर के द्वारा, टॉन्सिल के ट्यूमर द्वारा, या फिर इन्फ्लामेटरी कंडीशन हो गई है जैसे एक्यूट टॉन्सिलाइटिस हो गई है, या फिर स्पाज्मेटिक कंडीशन है जैसे टिटनस है, रेबीज है, पैरालिटिक कंडीशन है जैसे पैरालिसिस है सॉफ्ट पैलेट की, तो यहाँ ये दिक्कत है फेरेंजियल फेज में, तो इसोफेगस में नहीं जा पा रहा है। अब है dysphagia के क्या इसोफेजियल कॉज होते हैं, तो इसोफेगस से ये स्टोमक में जाता है, तो क्या हो गया, इसके तीन कॉज हो सकते हैं। ल्यूमिनल मतलब ल्यूमेन के अंदर वाले, बॉल के कॉज हो सकते हैं, या फिर आउटसाइड the ball हो सकते हैं। तो ल्यूमेन में क्या कॉज हो सकता है, फॉरेन बॉडी हो सकता है, कोई स्टिंचर हो सकता है, या फिर एट्रेसिया है मतलब ओपनिंग ही नहीं है ल्यूमेन में। आगे बॉल में क्या कॉज हो सकता है, बॉल की या तो हाइपर मोटिलिटी डिसऑर्डर है जैसे एक्लेजिया हो, या फिर हाइपर मोटिलिटी डिसऑर्डर है जिससे स्पाज्म हो गया है, डिफ्यूज इसोफेजियल स्पाज्म हो गया है। आउटसाइड the wall क्या कॉज हो सकते हैं, हायटस हर्निया हो सकता है, या फिर कोई मीडियास्टर्नम मास कंप्रेस कर रहा है जैसे ट्यूमर हो सकता है, इनलार्ज लिम्फ नोड हो सकती है, उसने दबा दिया तो dysphagia हो रहा है। इन्वेस्टिगेशन में हम हिस्ट्री लेते हैं, ऑनसेट देखते हैं, प्रोग्रेशन देखते हैं और क्लिनिकल एग्जामिनेशन करते हैं, ब्लड एग्जामिनेशन करते हैं, साथ ही साथ रेडियोग्राफी में हम चेस्ट एक्सरे करते हैं, लेटरल व्यू ऑफ नेक लेते हैं, बेरियम स्वेलोइंग करके देखते हैं, मेनोमेट्रिक करते हैं, हम प्रेशर चेंज देखते हैं कि किधर कितना प्रेशर है, और पीएच स्टडी करते हैं, अपर जीआईटी एंडोस्कोपी करते हैं, और ब्रोंकोस्कोपी, कार्ड, कार्डियक कैथेटराइजेशन और थायराइड स्कैन करते हैं। तो हम कोज फाइंड आउट करते हैं कि क्या dysphagia का कोज है। तो ये हमने कंप्लीट करा dysphagia. Thank you.